हेलो दोस्तो माहिंदर रिश युट्यूब चाहिए अपको फिर से स्वगत हैं तो दोस्तो आज किस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टॉप कुछ रिमोट एक्सेस सौप्टेर के बारे में तो अगर आप अपने घर बैठे अपने कंपीटर से दूसरे किसी कंपीटर को कंट्रोर करना चाहते हैं एक्सेस करना चाहते हैं या फिर अपने ही कंपीटर से दूसरे कंपीटर में अगर कोई फाइल टेनस पर करना चाहते हैं तो आप आज किस लिश्ट में से किसी भी एक सौप्टेर को यूज करके ये काम कर सकते हैं तो चलिए वीडियो में देख software है अगर आप अपने computer से दूसरे computer में file tennis पर या फिर आप अपने computer से दूसरे computer को remotely access करना चाहते हैं तो यह software आपके लिए best हो सकता है तो simply आप teamvier.com पर जाएए उसके बाद software को आप फिरी में download कर लिजिए green button पर click करके उसके बाद क्या होगा यह software आपके computer में open हो जाएगा उसके बाद आपको यह software को open करना है और अपने computer में आप इसको install भी कर सकते हैं तो simply आप teamvier के उपर right clicker को open या फिर double click करके इसको आप open मतलब install कर सकते हैं तो इधर आपको कुछ option मिलेगा तो इधर से simply लिए आप initial भी कर सकते या फिर आप only run पर click करके एक पर के लिए भी इसको use कर सकते हैं उसके बाद आपको हमेसा personal and non commercial को select करना है क्योंकि यह free version है अगर आप business के लिए उज़ करते हैं तो आप other use कर सकते हैं ठीक है उसके बाद आपको simply नीचे एकसे बटन मिलेगा आपको accept बटन पर click करना है एकसे बटन पर click करते ही आपके सामने टीम यह इस तरह open हो जाएगा अब आपको जो करना क्या है देखें आपको इधर एक your ID और password मिल रहा है सेम तरीके से आप जिस computer को control करना चाहते है उसके अंदर भी इस तरह का एक password और ID मिलेगा तो आपको उस ID को अपने partner ID के box में डालना है ठीक है उसके बाद आपको simply नीचे जो करने बटन मिल रहा है उस करने बटन पर आपको क्लिक करना है उसके बाद password डालना है और तब भी आपके सामने आप जिस computer को control करना चाहते है वो computer के screen आपके computer के उपर आ जाएगा सेकेंड जो remote desktop software है उसका नाम है Anidex तो यह भी बहुत ही बढ़िया एक software है तो अगर आप Anidex यूज करना चाहते है तो simply आप किसी भी ब्राजबर जाकर Anidex.com पर जाएए उसके बाद आपको download बटन पर क्लिक करके इस software को download कर लेना है तो इसका link आपको video description मिल जाएगा अब आप इसके उपर right क्लिक करके software को open कर लिजिए यह एक portbell software है इसके इसके लिए आपको इस तरह का ID मिलेगा और आप जिस computer को connect करना चाहते हैं उसके अंदर भी अगर इस तरह का ID मिलेगा तो उस ID को आप इधार देखिए इस बॉक्स में डालने के बाद आपको करने बटन पर क्लिक करना है उसके बाद करने के साथ साथ ही आपको आपका जो computer है दूसरा computer जिसके अंदर आप connect होना चाहते हैं उसके अंदर एक परमेशन जाएगा उसको पारमेशन करने के लिए बोल दीजिए तो आपके सामने आपका फ्रेंड का computer के स्क्रीन आ जाएगा और आप अपने प्रेंड के computer को फुल ली एकसेस कर पाएंगे नमबर थ्री जो remote desktop software है उसका नाम है ME तो यह भी एक prodwell software है और बहुत ही बढ़िया एक software है अगर आपको नॉर्मली अपने computer से दूसरे computer को एकसेस करना है तो यह software आप यूज कर सकते हैं तो इसको यूज कर निकले simply आपको एक browser पर जाना है और emi.com पर जाकर आपको यह software डाउलोड करना है तो इसका link आपको video description में मिल जाएगा तो उधर से भी आप डाउलोड कर सकते हैं अब आपको इस तरह का आप ही मिल जाएगा तो आप इसके उपर right click करके open कर दीजिए या फिर double click करके आप इसको open कर लिजिए तो simply open हो जाएगा यह install नहीं होगा क्योंकि यह prod bell है अब आपके समने इस तरह का आपका id और password मिलेगा और same id और password आप जिस computer को control करना चाहते हैं उसके अंदर भी मिलेगा तो यह जो id है आपको इस box में डालना है ठीक है उसके बाद आपको नीचे एक कानेट बटन मिलेगा उस कानेट बटन पर क्लिक करते ही आपको password box मांगेगा तो आप अपने फ्रेंड के computer में जो password है वो password डाल दीजिए तो password डालते ही आपके सामने आपका फ्रेंड का computer सो हो जाएगा और आप इसको control कर पाएंगे नंबर फोर्ट जो सॉप्टेर वो है एरो एडमीन तो यह भी बहुत ही बढ़िया एक remote desktop software है तो अगर आपको पहले का software उतना अच्छा नहीं लागा तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं तो simply आप कोई ब्रादर पर जाना है और aero.com पर जाना है उसके बाद इस software को आपको फिरी में इस्ट्रो करने के लिए बोल दीजिए कि जिस computer का आपको control करना है connect करना है ठीक है उसके बाद उसके अंदर भी आपको सेम तरह कैसे इस तरह ID मिलेगा तो आप इधर ID box में उस ID को डाल दीजिए अपने जिस computer करना है उसके बाद देखेंगे आपको नीचे बहुत सरा option मिलेगा connect का तो connect का भी कर सकते हैं और इधर से भी आप चूच कर सकते हैं कि आपको file send करना है या फिर access करना है उसके बाद connect बटन पर पर जाना जाना है उसके बाद आपको remote pc.com पर जाना है उसके बाद देखेंगे आपको दो भरसन मिलेगा Mac के लिए और Windows के लिए तो जो आप यूज करते हैं उसी सबसे डाउलोड कर लिजिए डाउलोड करने के बाद आपको इस तरह का remote pc मिल जाएगा तो इसके उपर right click कर दिजिए उसके बाद ओपन कर दिजिए उसके बाद इस आपके computer में install होना इस्टाट हो जाएगा तो जब तक ना यह install हो जाता है तो simply आपको इसको install कर लेना है इस तरह से ठीक है तो जब यह install हो जाएगा तब आपके सामने यह software open हो जाएगा उसके बाद same software को आप दूसरे PC में भी डाल दीजिए जिस PC के अंदर आपको control करना है या फिर आपके फ्रेंट को बोलिए कि वो भी यह software को open कर ले इस्टो कर ले ठीक है उसके बाद आपको इस तरह किसरा का लोगिन नहीं करना है आपके सामने इस तरह का आईडी मिलेगा और password मिलेगा ठीक है तो आपके दोस्त को बोले कि इस तरह open करें तो आईडी आप मांग लिजिए उसके बाद सेकेंड़ा जो अप्सन है इस बॉक्स में आकर आप अपने फ्रेंड के जो आईडी है इस आईडी को इस बॉक्स में दाल दीजिए और जो की है वो की आप मांग कर आप डाल दीजिए उसके बाद कनेक्ट नावर्टन पर क्लिक कर दीजिए तो आपका फ्रेंड का PC आपके PC के ऊपर आ जाएगा और आप अपने फ्रेंड के PC को फुली कंट्रोल कर पाएंगे नंबर सी जो सॉफ्टर है उसका आपको बुली आईगन मिल रहा है तो दोनों बार्टन को आपको डाउलोड कर लेना एक भीवर है और है एक होस्त है तो डोनों को आप डाउलोड करना है तो शबसे पहलत को भीवर को open करना है इस तरह तो एकदम नीचे देखेंगे आपको एक greenा आइकन मिलेगा तो इसके right click करके आपको open करना है तो ये viewer जो है open हो जाएगा उसके बाद आपको करना क्या होगा आपको host को open करना होगा क्योंकि host के अंदर ही आपको अपना user और जो password है वो मिलेगा तो आप जिसके computer को control करना चाहते हैं उसको भी इस थरह का जो host है उसको open करने के लिए बोलिए उसके अंदर उसका जो key बगएरा है और ID बगएरा हो मिलेगा उसके बाद आपको add to connect पर क्लिक करना है तो connect पर क्लिक करते ही देखेंगे कि आपके सामने आपका जो फ्रेंड का PC है वो आ जाएगा जब आप उसका ID और password apply करेंगे तो ये बहुत बढ़िया एक software है आप इसको भी try कर सकते हैं नंबर 7 जो remote desktop software है उसका नाम है so my PC तो ये भी बहुत बढ़िया software है अगर आपको आगे का software उतना अच्छा नहीं लगा है तो आप इसको भी try कर सकते हैं तो इसको download करने के लिए simply आपको browser पर जाका so my pc.com लिगना है उस उसके बाद इधर से आप so my pc का जो software है उस software को आप अपने PC पर download कर लिजिए download करने के बाद सेम process है हम लोग नो जो आभी तक आपको बताया कि इस software को यूज़ करते हैं तो बाकि software के तरह भी इसको यूज़ कर सकते हैं आप तो simply इसको आप open कर लिजिए open करने के बाद आप आपको अपना जो PC है उस PC कर जिस PC का आप connect करना चाहते है अपने computer से उस PC में भी same software को open कर लिजिए उसके बाद आप उधर से आप permission मांग लिजिए और अपने computer से अपने friend का या फिस computer का आप control करना चाहते है उस computer को control कर लिजिए तो यह भी बहुत बढ़ीया software है आप इसक चलूर बताईए और आपको यह वीडियो अच्छा लगाए तो प्लीज आर वीडियो को like कर दीजिए share कर दीजिए अगर आपको इसी तरह का interesting वीडियो और चाहिए तो अभी हमारे चैनल को subscribe कर दीजिए साथी bell icon को click कर दीजिए तो आज के लिए इतना ही thanks